तो देखो भाई लोग आज के डेट में सब 4 मिटर सेग्मेंट के अंदर टाटा के नेक्सवन इसके अलवा मारत्य सुज़की की ब्रेजा ये दोनों कारे सबसद अबिकती है उसके बाद हुंडा की वेन्यों आती है किया की सोनेट आती है और इन कारों के बाद निसन के मैगन और इससेगमेंट के अंदर काफी सब्सक्राइब के ने नियो जनटरेशन डबली और वी को गलुबली रीविल कर दिया है इसक आर को बहुत जल्दी इंडियंट में लँच के आ जाना है लेकिन उंड़ा कंपनी ने इस कार के अंधर बहुत ही बड़े-बड़े बदलाव क रहे हैं इसकार का इक्स्ट लोग कंप्रीज चेंज किया है इंटर्यर को भी कंप्रीली चेंज किया है और सबसी इंपोर्टेंट चीज अब आपको हुंडा की ड़ली और वी के अदर एड़ास टेक्नोलोजी को आप्शन मिलने वाला है यह फीचर सेक्टी की सबसे काफ़ उनके अंदर भी आपको सेम फीचर मिल जाएगा इसके अलवा जितनी भी महंगी कार है इंडियन माकेट में बिखती हैं उन कारों के अंदर आपको एड़ास टेक्नोलोजी का ऑप्शन मिल जाएगा तो सेम फीचर आपको हुंडा की डबली और वी के अंदर मिलने वाला है जो सता बड़िया बात है और स्टैंडर्ड सेफटी के तौर पर आपको 6 एरबैक्स मिलेंगे ABS के साथ EBD, Electronic Stability Control और बागी के फीचर आपको एजस्टैंडर्ड सेफटी फीचर मिलने वाले हैं तो होंडा कंपनी ने नियू डबली और वी के अंदर सेफटी का का काफी ध्यान र की गई है 1780 mm की और नियू डबल और वी की हाइट है 1608 mm की तो यह पर इसके लेंद विट और हाइट थूड़ी सी बढ़ाए गई है as compared to previous model इस गार के अंदर आपको 2485 mm का वील बेस मिलेगा और 380 लीटर का आपको बूट स्पेस मिलने वाला है इसके अंदर नया 1.5 लीटर 4-cylinder IV-tech petrol engine का use किया हुआ है और यह petrol engine लगबग 121 PS की power or put और 145 Nm का torque produce कर लेता है तो new engine के साथ WRV को launch किया गया है और same engine specification आपको इंडिया में भी देखने को मिलने वाला है अगर मैं variants की बात करो तो इस car को 3 अलग variants के साथ launch किया गया E, RAS और RAS sensing यह 3 variants आपको इस car के है और पहले की मुकाबले यह car अब दिखने में काफी बढ़िया लग रही है इसके अंदर आपको completely new lighting setup को option मिलेगा इसके front के LED DRLs और headlight का design आप देख सकते हैं sleek LED DRL को option दिया हुआ है जो की दिखने में थोड़े से cool लगते है और सबसे important चीज इसके honeycomb design वाले front के grills इसके front में और rear में आपको dual tone color के bumpers मिल जाएंगे यानि bumpers के ऊपर silver ski plate को option दिया हुआ है और इस कार के अंदर 17 inches के आपको dual tone color वाले alloy wheels भी मिलने वाले है ये कार साइड से भी दिखने में बढ़िया है front का फीशा भी जबदस थे और इसका rear का फीशा आपको definitely पसंद आने वाला है इसके rear के फीशा में new LED टेल लाइट का setup offer किया है हुंडा कमपनी ने तो यहाँ पर इस कार के exterior में आपको गाफर ज़दा changes देखने को मिल जाएंगे इंटरेयर features के बाद को तो इंटरेयर भी completely change हो जुगा है अब यहाँ पर आपको black color का theme मिलने वाला है इंटरेयर में लेदर के finishing के साथ इसका dashboard आ जाता है dashboard का design आप देख सकते है seat के उपर भी आपको लेदर की treatment मिलने वाली है steering wheel के उपर भी आपको लेदर की wrapping मिल जाएगी यहाँ पर आपको multifunction steering wheel का option मिलने वाला है और steering wheel का design भी completely नया रखा है Honda company ने इसके अलावा आपको 7-inch का बड़ा touchscreen information system मिलेगा जो किया आता है Android Auto और Apple Carpeak के support के साथ Car Connected Technology का option भी offer किया है यहाँ पर इसके अलावा automatic climate control wireless smartphone charging voice command और धेज सारे features आपको Honda के इस SUV कार के अंदर देखने को मिल जाएंगे देखो कल ही इसको Indonesian market में launch किया गया Indonesian market के prices आ चुकी है लेकिन सबसे पहले इसको global market में बेच जाएगा और अगरे एक दो महिनों के अंदर ये car Indian market में entry कर देगी शायद January 2023 या फिर March 2023 तक ये car Indian road पर आपको देखने को मिलने वाली है और रही बात pricing की तो जो current model Indian market में बिकरा है WRV का उसकी कीमत 9 lakh रुपेज से शुरू हो जाती है और जो upcoming WRV रहेगी उसकी कीमत आपको slightly थूड़ी सी ज्यादा देखने को मिलने वाली है लेकिन सबसी important चीज हुंडा कंपनी ने इस कार का लुक कंप्लीटली नया रखा है इंटरेल भी कंप्लीटली नया रखा है और यहां पर आपको एड़ा से टेक्नोलोजी को option मिलने वाला है जो कि safety के साब से काफे ज़दा important है और बॉजल दी हुंडाई कंपनी क्रेटा के अंदर सेम फीचर को ओफर करने वाली है अपकमिंग सेल टॉस के अंदर भी आपको सेम फीचर देखने को मिल जाएगा जैसे ही ये कार इनिन माकेट में लॉंच होती है इनका डीटेल रिवीव वीडियो में ज़रूर लाँगा उसके लिए आपको चनलन को सब्सक्राइब करके बल नोटिफिकेशन को और रखना है